हेलो, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल MAMTA FLAVOUR में। तो आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं रेस्टोरेंट स्टाइल चिली पनीर। हम बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह ही बनाएँगे, हम इसमें कोई भी अपना घर का फ्लेवर नहीं मिलाएँगे। जैसे मार्केट में बनता है हम वैसे ही बनाएँगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत कम समय में और बहुत कम मसालों में बन के तैयार हो जाता है और खाने में तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे आधा किलो पनीर ले लिया है। पहले हम इसकी कोटिंग कर लेंगे। तो कोटिंग करने के लिए हम यहाँ पे डाल लेंगे एक चौथाई बोल मैंने यहाँ पे कॉर्न स्टार्च लिया है। अगर कॉर्न स्टार्च नहीं है तो आप यहाँ पे अरारोट भी डाल सकते हैं। इसे कोट करने से ये होगा कि पनीर बहुत ही क्रिस्पी जो है, हम इसे फ्राई करेंगे बहुत क्रिस्पी होगा। अब हमने यहाँ पे एक चौथाई चम्मच नमक डाल लेंगे, एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाल लेंगे। उसके बाद हम इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे या हिलाते हुए जैसे आपको सूटेबल लगा है आप उसी तरीके से इसे मिक्स कर लें। चारों तरफ इसमें अच्छे से कॉर्न स्टार्च की परत लग जानी चाहिए। उसके बाद हम एक अलग से बोल में हमने यहाँ पे पाँच टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च ले लिया है और उसमें आधा कप पानी मिला के हम इसका घोल तैयार कर लेंगे। अभी इस घोल को हम साइड में रख देंगे क्योंकि हम इसे ग्रेवी में डालने वाले हैं। तो पैन में हमने तेल रख दिया है, तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। उसके बाद हम यहाँ पे पनीर के पीसेस डाल लेंगे। तो एक एक करके ही डालें और गैस की फ्लेम को आप फिर मीडियम कर दें क्योंकि हमें मीडियम फ्लेम में ही पनीर फ्राई करने हैं। उसके बाद जब ये एक तरफ से हल्के से ब्राउन हो जाए तो हम इसे दूसरी तरफ पलट लेंगे। तो आप देखेंगे आपके पनीर बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पनीर उनके टूट जाते हैं और अच्छे से कोटिंग नहीं होती है, तो आप बिल्कुल इसी तरीके से करें। कोटिंग करते वक्त आपको पानी वगैरह मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब पनीर को हमने दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई करके निकाल लिया। दूसरी गैस पे हम रख लेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में एक चम्मच मैंने तेल डाल लिया। तेल जब अच्छा गर्म हो जाए तो हम उसमें डाल देंगे एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन। लहसुन अदरक को मैंने कद्दूकस किया हुआ है, आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकती हैं। उसके बाद हम इसे आराम से चला लेंगे, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब हम यहाँ पे डाल लेंगे दो से तीन हरी मिर्च और दो मैंने यहाँ पे मोटा मोटा कटा हुआ प्याज डाल लिया है। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, एक दो मिनट तक पकाना है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल मैंने लो कर रखा करा हुआ है। तो प्याज को भी हम चला लेंगे अच्छे से एक दो मिनट तक। उसके बाद हम यहाँ पे डाल लेंगे शिमला मिर्च। यहाँ पे मैंने तीन शिमला मिर्च ली हुई हैं और इन्हें मोटा मोटा काटा है। शिमला मिर्च बहुत जल्दी पक जाती है, तो इससे सिर्फ एक दो मिनट में आप देखेंगे कि ये भी बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगी। तो बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है हमें सब्जियों को। अब हम यहाँ पे एक चम्मच सोया सॉस डाल लेंगे।
और एक चम्मच हम यहाँ पे चिली सॉस डाल लेंगे। चिली सॉस मैंने घर पे ही बनाया हुआ है, मैं आपको लिंक दे दूँगी, आप डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो देखिए अब हम इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आप बिल्कुल इसी तरीके से बनाएं, आप अपने मन से कोई भी और मसाला ऐड ना करें, नहीं तो टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाएगा, तो वो नहीं आएगा टेस्ट जो हम रेस्टोरेंट में खाते हैं। अब यहाँ पे एक चम्मच हम नमक डाल लेंगे, नमक आप स्वाद अनुसार डालें, और एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर डाल लेंगे। और सारे मसाले को हमें अच्छे से पकाना है, कम से कम सिर्फ एक दो मिनट ही हम यहाँ पकाएंगे। उसके बाद जो हमने कॉर्न स्टार्च का घोल बनाया था सबसे पहले, अब हम इसमें घोल डाल लेंगे। और आधा कप मैंने यहाँ पे पानी डाला हुआ है, आप चाहे तो थोड़ा पानी और ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसकी ग्रे पानी जो है बहुत जल्दी सूख जाता है, इसलिए आप थोड़ा पानी डाल ले आधा कप से ज़्यादा। तो जब हमारी ग्रेवी गाढ़ी होने लग जाए तो एक दो मिनट तक हमें पकाना है, जब तक कि ग्रेवी गाढ़ी ना हो जाए। थोड़ा सा इसमें गर्म पानी मैंने और डाल लिया है क्योंकि मुझे ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी सी लग रही थी। अब उसके बाद हम इसमें पनीर के पीसेस डाल लेंगे। और पनीर डालने के बाद भी ओवर कुक बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ दो मिनट तक ही पकाना है। और आप देखेंगे हमारे पनीर के पीस इतने अच्छे क्रिस्पी बने। बहुत सारे लोगों को ये शिकायत होती है कि जो वो कोटिंग करते हैं कॉर्न स्टार्च की वो निकल जाती है, तो आपको ये शिकायत बिल्कुल नहीं होगी इसमें। तो देखिए सिर्फ दो से तीन मिनट में हमने गैस बंद कर दी और अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो तैयार हो गया है हमारा चिली पनीर। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल मैंने बनाया है, इसमें मैंने कोई भी अपना हमने घर का फ्लेवर नहीं मिलाया है, तो वहाँ भी इसी तरीके से बनता है। तो आप भी इसे घर पे ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाइए। देखिए कितने कम मसालों में बन के तैयार हुआ है और बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो ये रही मेरी आज की रेसिपी, आपको कैसी लगी आप मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगी आपको अगली ही एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।